तो हेलो फ्रेंज कैसे आप लोग खौब आप अच्छे होंगी तो पिछले अपिछोड में हमने पिछली क्लास दी आप्टर अफेक्ट की उसके अंदर हमने रन किया सिखा कि हम लोग यह जो डिजाइन है उसको हम लोग कैसे अनिवेशन कर सकते हैं कैसे उसको अफ्टर अप् फोटोशॉप के अंदर तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और लाइक शेर एंड कमेंट जिनूर करें जितना कमेंट आप करेंगे तो उतने से अच्छा अच्छा हमें आपके लिए टॉपिक आपके साथ में आपके चैनल पर लेके आँगा तो बिना किसी को ग्रीड बनाना सीखना है नहीं बनाना आता है तो अगर किसी को नहीं आता है तो देन आप क्या कर सकते हैं मुझे कमेंट करें तो मैं एक वीडियो इसके उपर अलग से बना दूगा कि आपको पर्टिकुलर ग्रीड कैसे बनाना है तो यहां पर मैंने 96-96 की एक तो यहां पर आप देखेंगे कुछ इसके टूल्स आपके सामने आ रहे हैं तो यहां पर हम लोग एक तो पैंटूल्स से पारे में आहां कि हम लोग बना और घ्ल Haz venture की यहां तो यहां पर हम लोग आज जो है और तो तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक सेंटर में स्क्रीन बनाता हूँ, तो six panel मेरे left और six panel मेरे right के मैंने left की हैं, और अगर मैं यहां से control आर प्रेस करता हूँ, तो यह मेरा ruler बंद किया जाता है, तो मैं यहां से पहले तो एक सेंटर लेता हूँ, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven 12, और यह मेरा बिल्कुल सेंटर आ गया है, तो अब मैं क्या करता हूँ, यहां से मैं अपना rectangle टोल लेता हूँ, तो rectangle टोल लिया, तो मैंने जैसे ही इस पर click किया, तो मेरी width and height आ जाती है, right click करता हूँ, तो इसके उपर width and height आ जाती है, तो मैं अभी क्या करता हूँ, एक calculate म निकालता हूँ, यहां पर, इस टाइब से, और width में मुझे क्या चाहिए, 12 panel में ने left में छोड़ दिये, उस wings के लिए, और 6 left में छोड़ दिये, 6 right में छिड़ दिये, तो 12 panel छोड़ दिये, तो center में मेरे plus 13 panel बच गए है, तो 13 panel में क्या करेंगे, हम लोग 96 into 13 करतेंगे, त तो यह आता है, 1248, तो मैं यहां पर fill करता हूँ, 1248, यह मेरा width हो गया, जब मैं height करता हूँ, तो height में में जे क्या करना है, same calculator में निकालना है, और इसको clear कर दिये, 96 into height के अदर मुझे 6 panel चाहिए, then 576, तो यह बन ले आपका 576, then इसको आपको करें, तो आपके पास एक centers का screen आ गया, आपके यहां से इसको select करें, मैं इसको थोड़े zoom कर लेता हूँ, इस type से, और इसको उठाके हम लोग इसको center में कर लेते हैं, इस type से, इस type से, ठीक है, तो यह बिरा एक center में lines बन गई, ओके, तो अब जो हमारा, यहां पर एक center में, और इसको आप जूम करेंगे, जूम करके ही काम करना है, आपने, इस type से, क्योंकि अगर जूम नहीं करेंगे, देखे, अभी मैंने तो अंधाल ऐसे कर लिया था, लेकिन अभी क्या यह lines जो है, वो प्रॉपल तरीके से, नहीं set बैठी है, यह देखेंगे, जैसे मिरे इसको जूम करते हो, तो अभी एक black dots यहां पर line पड़ी होई है, यहां पर, यहां सेट है, और यहां पर भी आपका ठीक है, दिलकुल perfect है, ठीक है, डन है, ओके, एक panel में नेजर छोड़ा, यहां पर यह हो गया, कर दिया, उसके बाद में क्या करना है हमें, अब हमारी बारी आती है, यहां से हमें ने, जिस angle में line क्लिक करनी है, ठीक है, तो वहां पर मैं इसको, इस step से, क्लिक करूँगा, इस step से, ठीक है, और दूसरी तरफ, यहां पर कोशिश एक और करते हैं, कि यहां जो साइट के points है, यहां पर मिरी नजर नहीं आ रहा, तो इसको क्या करते हैं, ब्लैक आउट कर देते हैं, तो एक-एक box को मैं क्या करता हूँ, यहां से blackout कर देता हूँ, तो ब्लैक आउट करने के लिए simple है, आपने कुछ नहीं करना है, एक box के ओपर क्लिक किया, और अल्ट प्लस डिलीट प्रेस कर दिया, तो यह ब्लैक आउट हो जाएगा, आप यहां से color स्लेक्ट कर सकते हैं, आल्ट डिलीट, ctrl दे, तो इस type से आपने यहां से एक box किया, द इस type से, and तीसरा आपने इसको यहां से लेक्याने, कि आपके जो lines है, वो सीधी रहेगी, इस से, ठीक है, इस type से, right, ओके, यह अपना clear हुआ, तो then अब हम लोग क्या, अब यूज करते हैं, पैंडोल को है, तो पैंडोल में पैने वाला पैंडोल यूज करता हूँए, तो simple, कहां से मैं प्लस किया, और यह दिखी, मेरे यह जो, तो rollers की line है, वो क्या काम आती है, मैंने यहां पे click किया, simply, and, यहां पे click किया, तो यह क्या होता है, कि मेरे को यह line, बिल्कुल, neat and clean and cd, click हो जाएगी, यहां से, ठीक है, और उसके बाद मैं, यहां से मुझे, इसक right, and, उसके बाद मुझे, यहां click करना है, then, मुझे, इसे, यहां click करना है, क्योंकि आप अगर, इस टाइप से पहले ही, सब कुछ setting कर लेंगे, ruler वगरा की, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, कोई design बनाने में, तो measurement बहुत जरूरी होता है, यह चीज आप देखिए, enter, और, यह देखिए, आपका design हो, center का almost ready होके, त्यार है, त्यार है, उसके बाद में, एक चीज और रहे गए, यह आपकी, दोनों साइट से, आप यहां से इसको click करें, then, यहां पर click करें, and, इसे, यहां करें, sorry, इसको थोड़ा, यहां करें, ठीकि, then, enter, same to same, आपने, यहां पर यहां पर यहां ही करना है, यह शुरू किया, आपने किया, आपने किया, then, आपने, इस टाइप से, आपने एक center का design बना दिया, यह हो गया आपका एक center point, अब मैं इसको अगर यहां से इसको black करके दिखता हूँ, तो आपको नजर आ जाएगा, और, sorry, यहां से एक new layer ले ले लेते हैं, उसमें आपको proper तरीके से नजर आएगा, तो, new layer लिया, और इसको भी निकिया, और delete, black out किया, इस layer को, ठीकी, तो अभी आपको सामने है, यह proper तरीके से आपको नजर आ गया, तो, यह आपका हो गया, उसके बाद की बाद आती है, इसको बन करते हैं, यहां, उसके बाद में आता है, जो मेरा side का panels था, और एक बड़े panels थे और छोटे panels थे, तो वो चीज हमने कैसे करनी है, ठीके, सबसे पहले क्या करने है, हम लोग एक बनाते हैं, 5 panels का, इस टाइब से, तो 5 panels का बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे simply मैंने क्लिक किया, और calculator पे जाता हूं, and height, तो मेरी 96 ही रहेगी, क्योंकि single panel बनाना है, और height मेरी 5 panels की हो जाएगी, तो इसको clear करते है, 96 into 5, 480, तो मैं यहां पर करता हूं, 480, and यहां पर कहरते है, 96, then okay, यहां पर आ गया, अब यहां से में थोड़ा जूम करके आपको मुझाता हूं, यहां चेक करेंगे, यहां पर आपको बीच के अंदर एक-एक dots नजर आ रहा है, तो आपने क्या करना है, simply एक dots पर click करना है, and इसको यहां से, इस step से click कर देना है, कि जब तक यह आपका center points में मर्जना हो जाए, तो 4 points थे मेरे पास दो बन गई है, क्यों बन गई है, क्योंकि मैंने इनको आपस में मिला दिया है, तो अब क्या करेंगे, इसको उठाया, आपने यह 5 पैनल पर डाल दिया, इस step से, right, okay, तो इसको जूम करके करना है, आपने प्लीज इस चीज का पूरा ध्यान रखें, इसको जूम करके करें, right, तो एक पैनल दूसरे पैनल पर ना आए, तो अब करना क्या होगा, आपका इस पर नहीं आना चाहिए, यह चीज का पूरा ध्यान रखना है आपने, ठीक है, यह हुआ, अब उसके बाद में क्या गरते हैं हम लोग, एक में नहीं इसका 6 का बनाया, और दूसरा में बनाता हूँ, अभी calculate निकालते हैं, और यहां से 96 into 7 पैनल का करते हैं, 6,7,2, तो simply क्या किया मैंने, यह दून लिया, यहां पर किया, और 6,7,2, and height तो मेरा same है, तो मेरे पास क्या हुआ, अभी 7 पैनल का बन गया, तो same to same मैंने इसको step से लेना है, और center में मिला देना है, तो मेरे पास क्या हुआ, एक 6 पैनल का बन गया, और एक 7 पैनल का, तो अब मैंने क्या करना है, यहां पर मुझे कलव छोड़ना है, तो मैं यहां पर क्या करता हूँ, एक 3 पैनल का बनाता हूँ, तो एक 3 पैनल का और बना लेते हैं यहां से, और 3 पैनल का उता है, 96 इंटो 3, 288, ठीके, क्या क्या है, और इसको हमने यहां से, इस टाइब से मत कर दिया, राइट, तो, मेरा यहां पर आ गया, ओके, इसको तो दर्शा उफर कर दो आप इस टाइब से, इस टाइब से, तो मेरा पास एक यह पैनल बन गया, और इसको आप थोड़ा सा, इसको बराबर कर लो, ठीक है, लेफ्ट और राइट में स्पेस बराबर रहना चलिए, एक बन गया, उसके बाद में आपने क्या करना है, जिसम्टो सब्समितार है, 5Panel का बनाने के लिए लिए क्या करना पड़ेगा, यहां पर आपको 480, ठीक है? यहां से, तो, आप इसको भी इस टैप से बना लेंगे, कैंसल यहां से 0, और उठाके इसको भी आप यहां लेकर आएंगे, यह फाइनल पैनल पे उखेंगे, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, और शिफ्ट प्रेस करने के बाद आपने इसको इस टैप से लेकर आना है, तो दोनों साइट से क्या करना है, आपने जगा इस स्पेस को बराबर छोड़ देन एक इक उलुक भी रेके से को लिणां, तुब यह स्पेस की काम की लेकर आना है, जो नों को देना तो यह क्या होगा आपके पास यहां आ गया इस टैप से ठीक है यहां पर आपके पास आ गया यह और फिर उसके बाद कंट्रोल वी और कर दें तो आपके पास इस टैप से एक आ गया ठीक है फिर उसके बाद फिर कंट्रोल वी कर दें और आपके पास में तो द्यान दे आपने पूरा का पूरा जूम करके करना है क्योंकि मुझे तो आत पड़ गई है उस टाइप से तो अब मैं चेक करूँगा तो यह देखेंगे कि यह इसने जो लिया है अपर का अपर हाफ स्क्राइम पोर्शन ही लिया है यह देखेंगे यह देखेंगे हैं यह देखेंगे और इसको इस टैप से यहां करें और उसके बाद करें तो आप इसको भी यहां पर इस लाइन पर लाएं ठीक है और उपर से में थोड़ा इसको निचे करता हूं जो दान हो गया अब उसके बाद में यह हमारा जो है फाइप पैनल वाला रेडी होगे अब करने हमने इस इसको ठीक है यह जो सेंटर वाला है इसको और इस दोनों को स्लेक्ट किया हमने इस टैप से तो कंट्रोल सी और यहां पर क्लिक करता हूं में कंट्रोल वी तो सिफ्ट प्रेस कर एखाते है और यहां पर अइसको सिफ्ट प्रेस करके यहां पर लेडिए पैसे को प्लिक करना है आपर यह जो गया उसके बाद आप यहां पर लेकिए एक तो कंट्रोल वी कर दिया में इसको यहां से इसको यहां पर भी कंट्रोल भी किया और इसको आपने यहां के लिए कंट्रोल फिर भी किया हमने इसको तो शिफ्ट प्रेस करके अगर आप इसको एरो से आगे पीशे करेंगे तो यह थोड़ा इस टाइप से हमें इसको पना लिया राइट इसके बाद हमारा भी रहता है तो यहां पर है एक तो तीम चर पांच छे चे पैनल का हम लोग यहां से रैक्टेंगल फिर बनाते हैं तो यहां पर इस बार क्या करना है मैंने कैल्कुलेट लेना है विट के अंदर शिक्स पैनल ड यहां पर करेंगे आप 576 एंड हाइट में करेंगे ओनली 96 क्योंकि बुझे इस बार पैनल इस टाइप से चाहिए तो मैं क्या करता हूँ इसको पूर राउंड कर लेता हूँ इस टाइप से ओके इसको उठाके अपना यहां ट्रैक करते हैं हो गया और इस ही की एक कॉपी ल कंट्रोल सी एंड यहां पर लेक्या आते हैं कंट्रोल फी तो सिफ्ट प्रेस किया यहां पर लेक्या है इसको टी केंगे इस टेप से ओके हाँ थोड़ असा यहां आएगा ठीक है दन हुआ और उसके बाद में सेम टो सेम अगर मेरे पास यह सिक्स पैनल का है तो अब मैं क्या करता हूँ यहां पर बनाता हूँ एक फॉर पैनल था ठीक है तो सिंपल मैंने क्या किया दोनों साइड से एक एक पैनल छोड़ दिया ना हमने तो सेंटर म यहां पर क्लिक किया और फॉर पैनल का हम लोग बनाते हैं तो यहां पर बनिया अपना कितना अटर थी फॉर ओके एंड इसको करें ओके इसको भी हमने क्या करना है इस टैप से कर लेता है ओके यहां पर लाने के बाद इसको सिंपल अठाकर क्ट्रॉल प्लस थोड़ा जूम करेंगे और इसको यहां पर सेंटर में प्लेसिंग कर लेनी है और उपर त्रिक कैसे एंड कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद में अरे गलत हो गया भई हमने तो न्यूड जैन कोई उठा लाए यहां पर ना कंट्रोल जैड कंट्रोल जैड से आपका यह जो है प्रोपर अपनी पुरानी पोजिशन पर आजाएगा और मुझे कौन सा चाहिए आपको सिर्फ तो यह वाला चाहिए चैड एंड मुझे सेंपल यह वाला चाहिए था इस टैप से मेरे पास यह आ गया कंट्रोल टी प्रेस किया मैंने और इसको शिफ्ट प्रेस के बाद उपर से नीचे से दोनों साइड से मैंने इसको इस टैप से ब्लैंक ट्रोड गया ओके डन हुआ तो यह क्लियर हुआ और इसको आपने यहां से चेक करें और उसके बाद इसी को आपने कंट्रोल सी प्रेस करना है और यहां का भी गाइब हो गया यहां कॉन्य करें और कंट्रोल द्क शिफ्ट के साथ में इस टाप से यहां पर प्लेस कर देगी तो अब मेरे पास क्या है आप इनको उसके बाद भी यह जो है साइड़ी कर दे इनको ओकी तो यह देखे मेरे पास सेम तो सेम डिजाइन बनके मेरा रेडी हो गया है तो वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक शेर एंड सस्क्राइब जरूर करें और दूसरी बात यह है कि अब यह जो आपके पास पी एंजी बन गया है ठीके पूरा का पूरा ट्रांस्पिरेट है यह आपका ठीके तो आपने क्या करना है इसको पहले तो आपने इसी टाइप से पूरा का पूरा पी एंजी सेव कर लेना है इसमें डो फाइल्स एक उसे कुछ सेव करेंगे लिगे पोर। इस जिए पूरा का α्मीं आपने अब्धा पूर्ण आपने आपटर फेक्ट निए अगे अब्धाना著akes भी अगडाना पनेगा थारे क्लों जारेति कि देड्स क्लास 2 के नाम से देए, डेस्टॉप पे मैंने इसको सेव कर दिया, राइट, ओकी, ठीक है, तो यह मेरा पी एंजी सेव हो गया, अब क्या करते हैं, मुझे इसमें चाहिए ब्लैक बैगराउंड के साथ वे, तो मैंने क्या किया, यहां से एक न्यू लेयर बनाई, और चाहे बैगराउंड है, टांस्पिरयत है, और आपका यह जो है, ग्रेंट बना वहा है, और आपने सिंपल क्या करना है, यहां पर जाना है, फिर्स्ट वाली लेयर के उपर ग्रेंट कर दिया है, और यहां से इसको ब्लैक सलिक करना है, does not click, ने क्ला, इसमें पर जेया कि आपने विए आपने सेवारे लेंने है तो फाइल किया है고 तडहरा प्लास थो किया और यहां से क्लास लेडिश ही कर लेते हैं क्लास कि मे oxygen निगने है कि प्लास लाट में की लाटा दला है लोल दोकर मैंने फाइल को फी फाइल को और क्लास क्लास, क्लास, क्लास क्लास 3 के नाम से से एफाइल यह वाली Menschen पोज onion rangi जाहां-जाहां पी-न-जी तो यह पा­णूर कहते हुता हुद इंगे लिए ठ्रॉइंड का आँ, मैं सिंपल किंड़ कृप तो यह त्रांस्परेट बन गया आपका, तो इसको भी त्रांस्परेट करना है, तो इसको भी त्रांस्परेट करना है, तो इसको भी त्रांस्परेट करना है, इसको भी त्रांस्परेट करना है, तो इसको भी त्रांस्परेट करना है, तो इसको भी त्रांस्परेट करना है, इसको डिलीट करके ट्रांस्पेट बना दिया। इसको बाद आप इसको फाइल को सेव कर लें। और आप उसी ब्लैक बैग्राउंड के अंदर कर लें इस पे आपने पहले फाइल की थी। अभी क्या को किये, यह आपकी ट्रांस्पेट फाइल बन गई। तो सारा काम आपने जब भी कर लेंगे और आफ्टरफेक्ट के अंदर जारा सारा का सारा कम्प्लेट हो जाएगा तो उसके बाद में इस फाइल को आपने सबसे नीचे रखते रहे हैं तो होगा क्या उसके बाद यह जो आपका जो ब्लैक बैग्डाउंड है वो पीछे अपने आप आ जाएगा और आपको मतलब जो पीछे आपने उस पर आफ्टरफेक्ट में काम किया है वो आपको यहां पर उसका मास्किंग बन जाएगी जहांजा आपको कुछ भी विजूल स या कुछ नहीं चाहिए ठीक है वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेट तो जरूर करें कम से कम कि कम से कम हमें यह पता लगे कि आने वाला आपका टॉपिक क्या है और मैक्सिमम जो लास्ट वीडियो में कमेंट आये थ शायद भी यहां पर प्रोपर तरीके से नहीं है इसको थोड़ासा देख ले चेक कर ले कि हाँ यह थोड़ासा हल का सब बहर आ रहा है तो प्लीज इसका इसको आप चेक करें ठीक है। चेक करें तो बाकी डिजाइन आपके सामने है सेम टूसे मैं और बहुत ही अच्छे औ तो मिलते हैं एसी नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाइ